Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, तो आज हम लोग कक्षा दसवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तक का जो सेकेंड बुक होता है उसमें आपको पांच चैप्टर मिलेंगे, पाँच से छः चैप्टर। ओके, तो आज हम लोग उन सारे चैप्टरों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने वाले हैं। तो वीडियो में हमारे साथ आप एंड तक जुड़े रहें, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पाठ एक है इसका, दहीवालीमंगम्मा, कन्नड़ है, कन्नड़ भाषा के, और कहानी है ये, कहानीकार है श्रीनिवास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहला है यहाँ पे, दहीवालीमंगम्मा कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? तो A is the right answer, श्रीनिवास द्वारा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू है, मंगम्मा क्या बेचती थी? तो B is the right answer, दही बेचती थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, रगप्पा था, तो A is the right answer, Rangappa जुआरी था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, दहीवालीमंगम्मा कहानी किस भाषा से अनुदित है? तो B is the right answer, Kannada से। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उस घर में अब सास और बहू में स्वतंत्रता की होड़ लगी है, यह पंक्ति किस कहानी की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, दहीवालीमंगम्मा के। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नजम्मा की बहू का क्या नाम है? सॉरी, मंगम्मा की बहू का क्या नाम है? तो A is the right answer, Najamma. Mangamma की बहू का नाम क्या है? तो नजम्मा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, बी आर नारायण ने किस कहानी का अनुवाद किया है? तो B is the right answer, Dahiwali Mangamma, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, दहीवालीमंगम्मा कहानी किसे संदेश देती है? तो C is the right answer, बहुओं को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पर, दहीवालीमंगम्मा कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो B is the right answer, Mangamma. चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, श्रीनिवास का जन्म कहाँ हुआ था? तो D is the right answer, Karnataka में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, मंगम्मा के परिवार के कुल कितने सदस्य थे? तो C is the right answer, चार। कौन कौन थे? एक तो उसका बेटा था, दूसरा वो मंगम्मा खुद थी, तीसरा उसका पोता था और चौथा उसकी बहू थी, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, कथाकार के वर्षों से मंगम्मा कौन सी वस्तु दिया करती थी?
कथाकार को बरसों से मंगम्मा कौन सी वस्तु दिया करती थी? तो D is the right answer, दही। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, कथावाचक को मंगम्मा क्या कहती थी? तो C is the right answer, माजी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, अधिक बुद्धिमान कौन थी? तो C is the right answer, Nanjamma. कौन थी? मंगम्मा की बहू थी, जो कि बहुत बुद्धिमान थी। ओके, जब उसका बेटा से लड़ाई हो गया था, जब ठीक है, तो वो नजम्मा थी, अपने बेटे को मंगम्मा के पास भेजी थी मनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मंगम्मा प्रतिनिधित्व करती है। तो A is the right answer, ग्रामीण महिला की। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बहू की दशा है। तो A is the right answer, मगरमच्छ सी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, दही वाली मंगम्मा कहानी का हिंदी अनुवादक कौन है? क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है, तो A is the right answer, B R Narayan. Question number eighteen है, रगप्पा कौन था? रगप्पा कौन था? तो यहाँ पे D is the right answer हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। लेकिन रगप्पा हम आपको बता दें कि रगप्पा एक जुआरी था। क्या था? जुआरी था रगप्पा। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, दही वाली मंगम्मा का कथावाचक कौन है? तो B is the right answer, Bengaluru की एक असमान महिला, सॉरी बेंगलुरु की एक संभ्रांत महिला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ट्वेंटी है इसका, दही वाली मंगम्मा का। मंगम्मा एवं नजम्मा के बीच झगड़ा मिटाकर इच्छा संबंध स्थापित करने का माध्यम कौन था? तो B is the right answer, Mangamma का पोता। जब दोनों की लड़ाई हुई थी तो नजम्मा थी जो बहुत चतुर थी और अपने बेटे को नजम्मा के पास, सॉरी मंगम्मा के पास भेज दी थी। ओके, नजम्मा बहुत ही तेज थी। क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे देखिए, टू नहीं चैप्टर टू है, नाम है ढहतेविश्वास। ओके, ये बहुत ही फेमस टॉपिक है और बहुत ही इमोशनल है। ठीक है, और उड़िया है कहानी, कहानीकार है सातकोड़ीहोता। ठीक है, ये उड़िया से अनुदित है। क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे देखिए, ढहतेविश्वास कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो A is the right answer, Lakshmi जो है इस कहानी की प्रमुख पात्र है। ओके, क्वेश्चन नंबर टू है, बाढ़ की समस्या।
कहान के केंद्र में है। कहान यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे कहानी होगा, ठीक है। बाढ़ की समस्या कहानी के केंद्र में है, तो B is the right answer ढहते विश्वास। क्वेश्चन नंबर थ्री है, विपत्ति अकेले न आकर संगी साथियों के साथ आती है, यह पंक्ति किस पाठ की है? तो C is the right answer ढहते विश्वास। क्वेश्चन नंबर फोर है, ढहते विश्वास किस भाषा से अनुदित है? ऊपर बताए थे, तो C is the right answer उड़िया। Question number five है, लक्ष्मी के बड़े पुत्र का क्या नाम था? तो A is the right answer Achyut. Question number six है, ढहते विश्वास कहानी किस लेखक द्वारा अनुदित है? तो A is the right answer Rajendra Prasad Mishra के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्या है, ढहते विश्वास कहानी में किस राज्य को बाढ़ एवं सूखा से प्रभावित दिखाया गया है? तो C is the right answer Orissa को। क्वेश्चन नंबर एट है, गुणनिधि कहाँ से लौटा था? तो D is the right answer Cuttack से। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पे आपका, कौन स्वयं दल के साथ बांध की मरम्मत में लगा था? तो B is the right answer Gunanidhi. Question number ten है यहाँ पे, ढहते विश्वास कहानी में कहाँ के जनजीवन का चित्रण किया गया है? तो A is the right answer Orissa. Question number eleven है यहाँ पे आपका, ढहते विश्वास कहानी में किस नदी का चर्चा की गई है? तो B is the right answer Mahananda लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे महानदी होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ढहते विश्वास किस भाषा से रचित कहानी है? तो D is the right answer उड़िया। Question number thirteen है, बाढ़ के पानी को रोकने के लिए गांव के लोग किस बांध को मजबूत करने का प्रयास कर रहे थे? तो मैं आपका बता दूं, ये आपके दलेई बांध। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ढहते विश्वास कहानी का कहानीकार कौन है? तो C is the right answer Satkodi Hota. Question number fifteen है, यहाँ पे आपका देखिए, लक्ष्मी कौन थी? तो लक्ष्मी थी एक दीनहीन महिला। क्या थी? एक दीनहीन महिला थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, लक्ष्मी के पास कितनी जमीन थी? तो A is the right answer एक बीघा, मात्र एक बीघा जमीन था लक्ष्मी के पास, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन पे, लक्ष्मी के गांव के समीप किस देवी देवता के मंदिर थे? तो A is the right answer माँ मुंडेश्वरी देवी एवं भगवान शिव के। अब चलते हैं चैप्टर थ्री पे। चैप्टर थ्री का नाम क्या है आपका? तो माँ है।
चैप्टर थ्री का नाम माँ है और ये गुजराती कहानी है और कहानीकार है ईश्वर पेटलीकर। तो चलिए हम लोग इसे भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला क्या कह रहा है आपका, ईश्वर पेटलीकर किस भाषा के लेखक हैं? तो C is the right answer Gujarati. यहाँ पे हम आपको बताए थे। टू है, मंगू को लोग कहाँ भर्ती कराने की सलाह देते थे? तो भर्ती कोई अस्पताल में ही होता है, तो D is the right answer. Question number three है, लक्ष्मी का पति में नौकरी करता था, खाली स्थान रिक्त स्थान में क्या होगा? कहाँ नौकरी करता था लक्ष्मी का पति? तो लक्ष्मी का पति आपका D is the right answer Calcutta में नौकरी करता था। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है, जन्म से ही पागल है, तो C is sorry D is the right answer Mangu. एक क्वेश्चन पूछता है कि मंगू जन्म से क्या थी? तो एक रहेगा पागल, एक रहेगा गूंगी, तो दोनों हो जाएगा पागल और गूंगी जन्म से थी Mangu. Okay, question number five है, लक्ष्मी रिक्त स्थान कहानी के केंद्रीय पात्र है, तो C is the right answer माँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मंगू की माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती है? तो A is the right answer गौशाला। क्वेश्चन नंबर सेवन है, माँ कहानी किस भाषा से अनुदित है? तो ऊपर बताए थे B is the right answer Gujarati. Question number eight है आपका यहाँ पे, मंगू की माँ की कितनी संतानें थी? तो C is the right answer चार। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मंगू के अलावा उसकी माँ की कितनी संतानें थी? मंगू को छोड़ के तो B is the right answer तीन, और मंगू को जोड़ दिया जाए तो चार। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। यहाँ पे माँ कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? C is the right answer Ishwar Petlikar. Question number eleven है, मंगू किस कहानी की पात्र है? तो D is the right answer माँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका यहाँ पे, माँ कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो D is the right answer Mangu. Question number thirteen है, मंगू की उम्र कितनी थी? तो मात्र उसकी बारह वर्ष उम्र थी। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, मंगू की माँ को कितने पुत्र थे? तो मंगू की माँ को दो पुत्र थे। ठीक है, और मंगू एक थी तीन, और मंगू की माँ को भी मिला दिया जाए तो पूरे फोर हो गए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मंगू कैसी लड़की थी? तो C is the right answer पागल, लेकिन गूंगी भी थी। ठीक है, लेकिन पहले अगर ऐसा सिचुएशन रहे तो आप लोग पागल ही मार के आइएगा, और जब ए में दिया हो पागल, बी में दिया हो गूंगी, और सी में दिया होगा ए एवं बी दोनों, और डी में दिया होगा इनमें कोई नहीं, तो आप सी मार के आइएगा, पागल एवं गूंगी, ठीक है, एवं भी दोनों इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है। अगर इस टाइप से रहे तो सिर्फ पागल टिक करके आइएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, माँ की माँ कहानी में किसकी ममता का वर्णन किया गया है? तो माँ कहानी में माँ का ही वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट सेवेंटीन है, माँ किस भाषा में रचित कहानी है? तो यहाँ पे C is the right answer, Gujarati. Question number eighteen है यहाँ पे आपका, किसके पागलपन में सुधार देख लोग मंगू की माँ को अस्पताल जाने की सलाह दे रहे थे? तो A is the right answer, Kusum. Kusum कौन थी? तो घर के बगल में आस पड़ोस रहने वाली एक लड़की थी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, माँ कहानी किनके द्वारा अनुदित है? तो C is the right answer, Gopal Das Nagar, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मंगू को पागलपन का रोग कब से था? तो B is the right answer, जन्मजात, वो जन्म से ही पागल थी, ठीक है, और गूंगी भी थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, माजी में मंगू को अस्पताल में भर्ती कराने के बाद क्या परिवर्तन हुआ? तो C is the right answer, वह भी पागल हो गई बेचारी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, ईश्वर पेटलीकर की रचना है। तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन है, ए है लाल पान की बेगम, बी है ढहतेविश्वास, डी है सिरचन, बी है खून की सगाई। तो आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, खून की सगाई जो है वो ईश्वर पेटलीकर की रचना है। अब चलते हैं ट्वेंटी थ्री पे। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री है, यहाँ पे मंगू जिस अस्पताल में भर्ती होती है वहाँ के कर्मचारी हैं। तो A is the right answer, व्यवहार कुशल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है यहाँ पे आपका, माँ कहानी में कौन पागल था? तो B is the right answer, Mangu, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, इस तरह पागल पुत्री को एक माँ ही पाल सकती है, यह किसका, यह किसकी उक्ति है? तो C is the right answer, समाज के लोगों की, ठीक है। अगर पुत्री या पुत्र पागल हो तो उसे कौन पाल सकता है? माँ है जो उसे अपना अस्तित्व में रखती है और उसे पाल पोस के बड़ा करती है, ठीक है। इसीलिए अपनी माँ को रिस्पेक्ट करना चाहिए हम लोग को। क्वेश्चन नंबर फोर है, सॉरी चैप्टर फोर है यहाँ पे, नगर, तमिल कहानी है ये, और कहानीकार कौन है? सुजाता है। इससे आपको तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला है नगर, तो पूछेगा नगर कहानी किस किस भाषा से अनुदित है, तो तमिल मारिएगा, और इसके कहानीकार कौन है? तो सुजाता। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एक पे।
चैप्टर है मेरा क्या? नगर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर पहला है, लक्ष्मण कहाँ नौकरी करता था? तो C is the right answer, Kolkata में। क्वेश्चन नंबर टू है, पापपाती को उसकी माँ इलाज के लिए कौन से शहर लेकर गई थी? तो D is the right answer, Madurai. Question number three है, पापपाती रिक्त स्थान कहानी की पात्र है। तो B is the right answer, Nagar. Question number four है यहाँ पे, बल्ली अम्माल किस गांव से आई थी? तो बल्ली अम्माल आपका D is the right answer, Munandipatti. Question number five है, एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? तो C is the right answer, Sujata. Question number six है आपका, पापपाती को कौन सा रोग था? तो D is the right answer, meningitis. Question number seven है, नगर कहानी किस भाषा से अनुदित है? तो B is the right answer, Tamil. Question number eight है, पापपाती की उम्र क्या थी? तो C is the right answer, बारह वर्ष। और मंगू की भी कितनी उम्र थी? तो उसका भी बारह वर्ष थी। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन है, नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? तो C is the right answer, Sujata. Question number ten है यहाँ पे आपका, बल्ली अमाल की पुत्री कौन थी? तो B is the right answer, Pappathi थी बल्ली अमाल की पुत्री। क्वेश्चन नंबर इलेवन है यहाँ पे, सुजाता का जन्म कहाँ हुआ? तो A is the right answer, Tamil Nadu. Question number twelve है, नगर कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो B is the right answer, Pappathi. Question number thirteen है, नगर कहानी में किस नगर का वर्णन किया गया है? तो A is the right answer, Madurai. Question number fourteen है, बड़े डॉक्टर साहब पापाती के संदर्भ में क्या आदेश किए थे? तो B is the right answer, अस्पताल में भर्ती करने हेतु। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे आपका, पापपाती कौन थी? तो पापपाती थी जो वो C is the right answer, Valli Ammal की पुत्री थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है यहाँ पे, सुजाता की लगभग कितनी कृतियां प्रकाशित हो चुकी है? सुजाता जो लेखक हैं, तो इसका B is the right answer, पच्चीस से अधिक, पच्चीस प्लस। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है यहाँ पे, नगर कहानी किस रचना से संकलित है? तो A is the right answer, आधुनिक तमिल कहानियां से। ओके, सेवेंटीन हो गया था। अब हम लोग आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। एटीन क्या कहता है? के ए जमुना द्वारा अनुदित रचना है। तो C is the right answer Nagar. Question number nineteen है, नगर कहानी में संदेश दिया गया है। तो B is the right answer, नारियों को शिक्षित होना आवश्यक है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है यहाँ पे आपका, पापपाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाई? तो A is the right answer, Balli Ammal की अशिक्षा के कारण। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, नहीं ट्वेंटी वन नहीं है, ये चैप्टर आपका खत्म हो गया। चलते हैं चैप्टर फाइव पे। ओके, ये पार्ट पाँच आ गया आपका, क्या नाम है इसका देख लेते हैं हम लोग। तो पाठ पाँच का नाम है यहाँ पे आपका धरती कब तक घूमेगी। ओके, रुकिए थोड़ा सा, यहाँ पे स्केच नहीं आ रहा है। यस, अब आ गया। तो धरती कब तक घूमेगी है, राजस्थानी कहानी है और कहानीकार है सांवर दइया। ओके, तो देखते हैं, पहला है सीता को कितने पुत्र थे? तो B is the right answer तीन। क्वेश्चन नंबर टू है, धरती कब तक घूमेगी कहानी किस लेखक द्वारा अनुदित है? तो B is the right answer Sanwar Daiya. Question number three है, तीन बेटे की माँ है। तो B is the right answer Sita. Sita तीन बेटे की माँ है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है, सांवर दइया रिक्त स्थान भाषा के सफल कहानीकार हैं। तो D is the right answer Rajasthani. Question number five है, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी का कहानीकार कौन है? तो C is the right answer Sanwar Daiya. Okay, question number six है, सीता के बड़े पुत्र का नाम क्या था? तो C is the right answer Kailash. Question number six हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे हम लोग आ गए हैं। क्या कहता है, धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित कहानी है? तो C is the right answer Rajasthani. Question number eight है, सीता के बेटे ने सीता को कितने रुपए माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया? ओके, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A is the right answer पचास रुपए। सोच लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सीता को अपने ही घर में कैसा महसूस होता था? तो A is the right answer घुटन महसूस होता था। तीन बेटे थे, तीनों बेटे ने निर्णय किया था कि पचास पचास रुपए माँ को देंगे।
क्वेश्चन नंबर टेन है, अर्ध विकसित की अवस्था किसकी थी? तो C is the right answer, Sita की। एक माँ तीन बेटे को पाल सकती है, लेकिन तीन बेटा एक माँ को देखभाल ठीक से नहीं कर सकता। सोच लीजिए कितना शर्म की बात है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, धरती कब तक घूमेगी कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो D is the right answer, Sita है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, धरती कब तक घूमेगी कहानी में किसकी प्रधानता दी गई है? तो A is the right answer, नारी की प्रधानता दी गई है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है यहाँ पे आपका, धरती कब तक घूमेगी किस भाषा की रचना है? तो B is the right answer, Rajasthani. Question number fourteen है, धरती कब तक घूमेगी कहाँ की कहानी है? तो C is the right answer, Rajasthan की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपका, धरती कब तक घूमेगी की अनुवादक कौन है? अनुवादक कौन है यहाँ पे आपका? तो D is the right answer, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इनके अनुवादक हैं Sanwar Daiya. Okay, question number sixteen है, सीता घर छोड़कर क्यों चल गई? तो B is the right answer, पचास पचास रुपए देने की बात सुनकर। मैं आपको बताई थी ना, तीन बेटा था तो तीनों बोला था कि पचास पचास रुपए माँ को देंगे और छोड़ देंगे, तो इसलिए वो घर छोड़कर चली गई। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है यहाँ पे आपका, धरती कब तक घूमेगी संकलित है, किससे संकलित है? तो A is the right answer, समकालीन भारतीय साहित्य से। ओके, तो मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे, ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें और आप लोग नोटिफिकेशन रिसीव्ड करके वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ओके, आशा है कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। Okay, have a nice day, good bye. Okay, तो अब इन कर देते हैं वीडियो को, ठीक है।